के लो दोस्तों बात कर रहे हैं बाइलोंची के बारे में तो आप JOSH किस्टेंदी और हम चीन जो फिर्ट ऐसन करें तो आप लोगों को 200 कुश्ट थे लेक्षर के बनिए हैं वह को जनरल साइंस को जो उसी में ड़ले कुई और उससे पहले लोगोंने बाइलो जीए को जिस तरह से देखा था उसके जितने भी चैप्टर थे सभी उसमें पड़े विए तो उहां जाकर आप नहीं भी देख लें और इसे भी देखते हैं तो एक सो प्रही हमाररद सो 11 अबाह क्विशन क्युज है मि क्यों सा काला ढलार रोघ कपरी जीवी है तो आक को आपको याद रहना है लीच माणिया डोनों वानी सो में पेरों बैशन कोसों तथा सरी या नभागों में सूजन हो जाता है फैर फूल हाथी के फैर जैसा हो जाता है इसलिए इसे रोग को फील पाउं एलीफेंट इस जिस कहते हैं बात करते हैं दोस्तों दो बाकुश्चन उस विज्ञानिक का नाम क्या है जिसने मदू मक्हियों के संचार सब्सक्राण की भासा का पता लगा है तो याद रखना काल वान फ्रिस्ट यह उप्सं सही एक सो तीन बाग घर गोवस तथा मनुस में सबसे छोटी हड़ी होती है तो याद रखना इस्टे फीच है तो दो सचार कुश्चन नमर इसमार सकती की हानी किसके नर्ष्ट किसके नर्ष्ट होने से होती है तो याद रखना सहरी विम तो दो सो पांच कुश्य नमर एक लंबे संकर फौदे में सो परागन कराने पर लंबे वाप होने तीन अनुपाति एक में पराप्त होती यह पईडाम सिद्ध करता है याद रखना फिथक करन का नियम मैंडल द्वारा लंबे पौदे यह नाटा पौदे के वीच क्रोस तब पहली मैं सभी लंबे पौदे प्राप्त होंगी किन्तु दूसरी पीडि में के लिए लंबे पौदे का जीन अब पौदे का अलगलग हो जाते हैं सो तन्त अभ्युवान कर नियम जब दो बिन लक्षनों के गुड़ आफस में मिलाया जाता है तब दोनों लक्षन आपस में मिल जाते किम्तु अंगली पीडि में दोनों गैड़ अलग-अलग हो जाते हैं बात करते हैं एक तुर्भाविक्ता का नियिम लॉब डॉमिनेंस जब दो लक्षण एक साथ रहते हैं तब उन में एक पिरभावी ततना दूसरा आप पिरभावी होता है जो लक्षण पिरभावी होता है वही अंगली पीडी में देखाई लिता है बात करते हैं 206 कुष्ण नमर अनुवांसिक यांत्रिक है तो आपको याद रखना है एक जीप के जीन्स में परीवर्तन किया जाता है बात करते हैं इसकी ब्याक्षा के लिए जब किसी जीप के जीन्स में परीवर्तन किया जाता है तब इस क्रिया को अनुवांसिक यांत्रि कहा जाता है टेस्टी ट्यूब वेवी यह मेल एंड फिमेल के टिसू को ट्यूब में फ्रोज कराकर जाइगोड बनाए जाता है तथा इस जाइगोड को फिमेल औरी में रख दिया जाता है इस करिया के द्वारा उत्पन बच्चे को टेस्टी ट्यूब वेवी कहा जाता है ब कि फोसंस कहा जाता है इसकी खोई वार बार बेरा मी क्लेंटक द्वारा किया गया था 208 पुश्चन अनुवान सिक लक्षन जनक के संतान में किसके द्वारा होता है तो याद रखना है आपको जीन 預 human जीब विग्यानिक 5 जून का दिन किस रूप में मना था याद रखना विध्वी वाता वरें झर्वारा पास्ट के रूप में जाते हैं 210 चुश्चन जलिए वाता वरर्न में सूप जनतू और पातों को समलित रूप से कहते हैं लिए रखना में प्जुवाक जलिए वातावेण में सुख्च बिजीम और पातपों को समलित रूप से फिलोवग कहते हैं किसी छेत विसेश में पाए जाने वाले पौदे को फिलोरा कहा जाता है किसी छेत विसेश में पाए जाने वाले जन्तूओं को फौना कहा जाता है बात करते हैं 211 मौन गाटी जहां पात्पों और जन्तुओं की दुलव जातियां कहां परही केरल में ठीक है बात करते हैं 212 कुश्चन भारत वर्सकी का राष्टी पक्षू राष्टी पुस्प पुस्म है वियादर की कमल भारत का राष्टी पुस्प कमल है आगको पता होगा राष्टी पुस्प मोर है राष्टी पुस्प वाग है राष्टी पुस्प आम है राष्टी मिठाई जलेवी है राष्टी पुस्प नेवी ठीक कि राश्टी पक्षी नीम रात्य बैक्ष नीम याद रखिए राश्टी वेक्ष वर्गत ठीकव नीम आं गिलत व्रेंट को रहा ऊब याद रखिए हैं 130 नंबर टर यह में एक सोतेरो फिस्ट्र सब्सक्री होता है जूट से पूरा बनाया जाता है सबसे अधिक जूट की कहती फ़र्ष्ट मंगाल में होती है एक सो चौधाइव दोसो चौधाइव पुशन भारत में होकी इस्ट्रेक किस से बनती है तो याद रखना मोरुस अलवा वी ओप्शन सेल्ड़ा क्रिक्ट के बल्ले किस पयाला यारिया से बलता है टीक की पौदी का वॉतक है डिक टक्टोना ग्राइन राइन से बात करते हैं दोस्टस कूष्वे जी क्छ तो याद रखा बैसिलस किलेमेटी ग्यू रेन ॹशी जी का टीख छहरोग तीवी लाइच चाहित सब़्क्य कोष्व माइप стать GGilinarat способ ह प्रूब एक्टिरियम टीवर क्लेसिस नामक विट जीवान से होता है। बात करते हैं कि 217 फसलों का हेर फेर किसके लिए आवस्यक्त होता है। मिर्दा की उर्वरक्ता बढ़ाने के लिए डी ऑक्षन है 270 का दोस्वाशारा सीदकाल में तुसार पाले का वितरन कहां पाया जाता है। याद रखना है उत्कों में निर्जली करन तथा यांत्रिक छती हो जाती है। बी ओप्षन सही है। 19 डी ने का किंतिम संस्लेशन शरपितम किस ने किया था। याद रखना है कौन इसके एक छोटे सिभाग को जीन कहते हैं या माता-पिता के गुड़ों को संतानों में पहुंचाता है। डॉक्टर हर कोविंद खुराना ने 1968 में जैनेटिक कोड की कुछ की थी। ठीक है। इसके लिए उन्हें नोवल प्राइप भी मिला है। बात करते हैं 220 कुश्चन नमर एक जीब जिसमें दो समरूपी अनुवांसी की कारकों का जोड़ा होता है कहलाते हैं। तो याद रखे सम यूगमी जीब एक जीब जिसमें दो समरूप अनुवांसी की कारकों का जोड़ा होता है। सम यूगमी यूगमी नहीं कहलाते हैं। 221 कुश्चन राइवसॉम्स किसके बने होते हैं। याद रखना आरेने प्लस प्रोटीन। 222 कुश्चन निम्लिकित में से सूत्य विभाजन की सबसे लंबी स्टेज कौन सी है। फ्रोफेज। ठीक है। 223 कुश्चन मेयोसिस की किस स्टेज पर गुर्सूत्रों की संख्या आधी की जाती है। तो याद रखना एनाफ फेज फर्शन है। 224 कुश्चन नमबर डीने की कोश्च सरफ यूथ हम किसने की थी तो याद रखना फिसर। 225 क्रोमोसोम किसके बने होते हैं। तो याद रखना उपिप्ट में सभी के द्वारा डीने आरेने प्रोडीन ठीक है। बात करते हैं 266 जीन्स किसके बने होते हैं। याद रखना है फॉली नीव नीवकले योटाइड डिश। 227 कोईश्य के सब्द किसने दिया। याद रखना है रोबायट होग। रोबायट होग। ने कोईश्य के सब्द दिया। 181683 में एवी लिएन वर्प लिएन वैन वोग। जीवानों की खोचकी थी। टॉबर ब्राउं 1831 में केंदर की खोचकी। वाल्टर फ्लेमिंग ने 1889 में मेटोसिस डिवीजन का पता लगा है। एलगजेंडर फ्लेमिंग ने फैनिसलीन का खोचकी थी। 228 किलोरोफिल किस में पाए जाता है। तो याद रहना है किलोफिलास्ट के ग्राना में होता है। फोटोसेंथिस का लाइट रियक्षन इसमें होता है। इस्टरूमा फोटोसेंथिस का ड्राइट रियक्षन इसमें होता है। लिखो फ्लाष्ट जड़ में पाया जाने वाला फ्लाष्टिड को लिखो फ्लाष्ट कहते हैं यह रंग ही हिन होता है वह जो संकन संचे की कारण फूल जाता है परनीने कशन है इसडें अनुवेसिक प्रमाट याद रखना है वेक्टेरिया में ट्रांस्फॉर्मिशन ट्रांस्फॉर्मिशन जहीं able प्रमाट भीघतेरिया है दोसो तीस कोशन है लाइसोग आप मत्या का भी तैला है कि उसमें ए जल अपने टक इन्यायम है 231 कोश्चन कोश्चा का पावर हाउस है तो या दखना है माई्ट्रोक अइंडिया में योपसे निए माइट्रोकाइंडिया की खोच किलोग कर ने किया लेकिन माइट्रोकाइंडिया नाम सी बैंडा में रख ने रखा ADP को ADP में परीविंसित करता है ग्लोजी बॉडी ब्लांड एनिमल सैल्स दोनों में पाए जाता है इसकी कोच केमी लोग जी ने 1889 में किया इन्हीं के नाम पर इसे गोल जी बॉडी कहा जाता है इससे परीबन होता है इसे निउकली लस निउकली इस की अंदर एक गुल आकृति होती है जिसे निउकली इस एक होता है बात करते हैं 232 क्षचन वाइव मंडल में कार्वन डाई उक्साइट की मात्रा लगभग है याद रखना 0.033 निउकली इस अंतिन रूप से जैविक उजया किसमें प्राफ्त होती है तो याद रखना एटीपी दोसर चोंतीस कुष्ट्राइब बनी होती है खाद सेंगला बनी होती है तो याद रखना उत्पादक एवं अभोगतां थी प्राद रखना उत्पादा के वंगभोगता से बनी होती है उत्पादक वैसे जीप जो अपना भोजन स्वयं बनाते है जिसे जीव। वक्री से आरवाग इत्यादी अगटक मिल्ट उत्पादा के वोगता को सर्ल फदार्थों में अगटत करने वाले जीव को अगटत या मित्तोग जीवी कहते हैं जीवाडू वीसाडू कवक इत्यादी 235 किसी निष्चे छेट जैसे तालाव आदी में पोधों वा जन्तियों के वीच पारिष्टिकी तंत कहा जाता है 236 क्रोफ रोटेशन से लाप होता है भूमी में और वर्टा में बढ़ोत्री 237 कुश्चे नमर्ट सुई की सूर की रोशने से अल्टा वाइलेट केने निकलती हैं जो को तपादित करती है तो यादर्थना ओजों 38 अमले बर्शा का प्रमुक कारण है तो यादर्थना बाई प्रितुशन द्वारा एसो टो की मात्रा में विध्धी 49 वारत में मिर्दा परदन का सबसे गंभीर कारण है वन कटाओ 40 मेर्दा कर्ण की सतय पर मजबूती से चिपकी पतली जल पर कहलाती है तो याद रखना आधिता जल मेर्दा कर्ण की सपय पनमजबूती से चिपकी पथली जल पर आधुताद जल कहते हैं को इसका जल जड़ द्वारा अवसोसित कर जैलम का वरां पोदों के अन्य भाव में बिज़ा जाता है एक तालिष जल करांती कहा जाते हैं तो याद रहां प्रात्मिक वबोक्ता के दोसों तैंतारिस पात्म को मित्टी से जो जल मिलता हुआ है कि याद रहां किस के जल जबाली स्कुर्शन पाद कर जो चक्टानों की सेताय पर रोखते हैं लिठोफाइटस कहा जाता है जिए वायू का मुक्ट फेदूसर है विद्धर हां सीव करवन और ऑउकसाइड थोस करवन ऑउकसाइड को सुस्क बरख भी कहा जाता है जिए व्यादर हां जीवों का समुदा यूप परस पर प्रिति की हिया करें तो सेंतालीस पितिवी के सभी जीवों को क्या कहते हैं तो याद रखना जीव मंदल तो याद रखना सदेव सीद्धा पनंचास मिर्दा परदन को रोखा जा सकता है बन रोख पर पचास कि ग्रेंब हाउस प्रोख किस गेस के इकत्त होने सकता है तो याद रखना प्रोख के इकत्त होने से होता है बाई मंदल में बढ़ती हुई आनिकारक गैसें जैसे सबसे अधिक जिम्मेदार है चलिए तो दोसो पशास कतम हो चुके हैं आंगे देखेंगे दोसो इंक्यावन से अधिक्यावन से अधिक्यावन